नमस्कार, मैं सुषमा त्यागी आप सबों का Mollie's Kitchen में स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं अपने दोस्तों के लिए moong wadi ki sabji लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ यह रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो यहाँ कुकर में मैंने मस्टर्ड ऑयल गरम किया और तेल जैसे ही गर्म हुआ तो मैंने बाज़ार से लेके आई थी मूंग दाल की बड़ियाँ। इसको मैंने अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पर हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक तल लिया और फिर इसको मैंने निकाल कर सेपरेट प्लेट में रख दिया है। अब साथ ही साथ यहाँ मैंने लिया है करीबन तीन से चार आलू, बड़े-बड़े आलू के टुकड़े करें और इनको भी मैंने तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया। तो ये देखिए हमारे आलू अच्छे तरीके से हो चुके हैं फ्राई। अब इनको भी मैंने निकाल कर दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब फिर से इसी कढ़ाई जो कुकर में हमारा तेल था उसमें डाला है जीरा, तेज़पत्ता और साथ ही साथ तीन से चार लौंग। ये जैसे चटकने लगा इसमें मैंने लंबे लंबे प्याज जिसको कि मैंने स्लाइस कर रखा था, मीडियम साइज का प्याज लिया था, उसे डाल दिया है और इसको मीडियम फ्लेम पर हम सौटे करें। गलती से एक आलू रह गया था उसे मैंने निकाल दिया है। अब इसके बाद इसमें डाल रही हूँ मैं नमक स्वाद अनुसार, ताकि हमारे प्याज जल्दी से गल जाएं और अच्छे तरीके से ये फ्राई हो पाए। तो हल्दी भी डाल दी है हाफ टी स्पून। इन सबों को मिलाते हुए मैं सौटे कर रही हूँ। करीबन एक मिनट लगा इन प्याज और नमक हल्दी को भूनते हुए। अब इसमें डाल रही हूँ मैं टमाटर का प्यूरी, जिसमें कि मैंने अदरक और लहसुन भी डाला था। अदरक एक इंच और लहसुन दो से तीन और एक मीडियम साइज का प्याज डाला था। इन सब का पेस्ट बनाकर इसको इसमें डाल दिया है और इनको भी मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम इसको करने वाले हैं सौटे। अब इसमें डाल रही हूँ सब्जी मसाला दो चम्मच। सब्जी मसाला ना हो तो धनिया जीरा टू इस टू वन के प्रोपोर्शन पर आप डाल सकते हैं। अब इन सबों को मीडियम फ्लेम पर फिर से हम लगातार चलाते हुए अच्छे तरीके से भुनने वाले हैं। और भुनते वक्त ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच कसूरी मेथी, जिसको कि हाथों से क्रश करके डाला था। मसाला भूनते समय कसूरी मेथी डालेंगे तो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब इसमें शाही स्वाद लाने के लिए मैंने डाला है खोया। करीबन वन टेबल स्पून खोया लिया और उसको मैंने पतले पतले स्लाइसेस में कट कर दिया है और इसको भी हम मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भुनेंगे और ये थोड़ी देर बाद ही इसमें से ऑयल रिलीज़ हो जाएगा। और अब इसमें मैं थोड़ा सा धनिया पत्ती, जिसको कि साफ़ करके कट करके रखा था, एक मुट्ठी वो डाल दिया है मैंने। अब इन सबों को अच्छे तरीके से चलाया है। अब थोड़ा सा डाल रही हूँ पानी, ताकि हमारे मसाले अच्छे तरीके से पक पाए, पक जाएं, सॉरी, क्योंकि मसाले तले में लग रहे थे इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया था। मसाले अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। अब इसमें मैं थोड़ा सा फिर से पानी डाल रही हूँ और फिर इनको चलाते हुए फिर से मैं इसको भुनने वाली हूँ। हमें तब तक भुनना है जब तक कि हमारे मसाले अच्छे तरीके से ना पक जाएं और खोया अच्छी तरीके से ऑयल ना रिलीज़ कर दे। अब इसमें डाल रही हूँ जो वड़ी और आलू हमने फ्राई करके रखा था वो डाल दिया है और इसे डालकर हम करीबन एक मिनट के लिए इनको मसाले के साथ फिर से भुनने वाले हैं। इससे ऐसा करने से सब्जियों का स्वाद जो होता है ना वो बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें ऐड करूँगी ज़रूरत हिसाब पानी। यह गर्म पानी यूज़ किया है, करीबन एक कप पानी डाला है। आप यदि पतली ग्रेवी पसंद करते हैं तो पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं।
और ये देखिए हमारी अच्छे तरीके से इनको चला लिया। अब इसको लगाने वाली हूँ मैं ढक्कन और लो मीडियम फ्लेम पर करीबन दो विसल आने तक का हम इसका करने वाले हैं वेट। तो दो विसल आ चुके हैं, प्रेशर हो गया है रिलीज़। तो चलिए ढक्कन खोल के देखते हैं। वाह क्या बनी है ये सब्जी। मन कर रहा अभी गर्मा गर्म पूड़ी आ जाए ना तो फटाफट पहले खाने बैठ जाऊं। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। गार्निश कीजिए इसको ताज़े हरे धनिया की पत्तियों के साथ। और रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और साथ ही साथ आपने यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो इसे मैं आज परोसने वाली हूँ गर्मा गर्म पूरियों के साथ। भाई मूंग और आलू बड़ी की सब्जी गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ मिल जाए खाने को तो मज़ा ही दोगुना हो जाएगा। Thanks for watching, bye bye, फिर मिलती हूँ।